Hello dear students, class 4th और 5th की जो इंगलिस की वर्क बुक है उस वर्क बुक की एर्थ वर्क शीट में आपका स्वागत है एक फॉर्मेटिव असेस्मेंट और एक से लेकर 7 तक वर्क शीट जो हैं वो मैं इस वीडियो से पहले अपलोड कर चुका हूँ वो आप देख सकते हैं और वीडियो देखने के लिए जो पहले के वीडियोज है उनको देखने के लिए आप प्ले लिस्ट में जाईए प्ले लिस्ट में क्लास 5 लिखा हुआ है उस क्लास 5 पे अगर आप क्लिक करते हैं तो क्लास 5 से रिलेटेड जितने भी वीडियोज है वो आपको वहाँ पर देख जाएंगे, मोडल पेपर भी वहाँ पर दिया हुआ है, किस तरह का पेपर जो है, वो फिफ्ट क्लास का होने वाला है, और इस वीडियो में हम वर्कशीट, एर्थ जो है, उससे लेकर के, फॉर्टींत तक की जो वर्कशीट्स हैं, वो हम पढ़ेंगे और फॉर्मेटिव अससमेंट सेकंड वो भी हम इसमें सॉल्व करेंगे, तो क्लास फॉर्थ हैं फिफ्ट की ये वर्कबुक है, उसकी एर्थ वर्कशीट में, एर्थ से लेकर के फॉर्टींत तक की जो वर्कशीट्स हैं, उनमें आपका स्वागत है, हम पढ़ते हैं आगे और इसमें फॉर्मेटिव असेस्मेंट सेकंड भी इसमें आपको मिलेगा, देखते हैं आठवी वर्कशीट ये रही आपकी स्क्रीन पर, वर्कशीट नमबर एट आपकी स्क्रीन पर है, इसमें कॉम्पिटेंसी जो दी हुई है वो है यूज, यूज आआंट यूज नंबर है उनका नाम जो यह वो भी यहां पर दिया हुआ है और नंबर भी यहां पर दिये हुए है जैसे फर्स्ट दिया हुआ है 25, 52, 25, 35 इसमें आपको पहचाना है 25 बोली कोन सो है तो कैसे इसको आपको करना है tick mark करना है square करना है circle करना है देखते हैं क्या लिखा हुआ है इसमें यहां पर लिखा हुआ है circle the correct यह यहां पर लिखा हुआ है circle करना है यानि कि circle का मतलब है इस तरह से गोला जो है वो करना है correct number यानि कि यह जो three यहां पर numbers दियो है उनमें जो correct number है उस पे आपको circle करना है इस name को बताता हुआ वो नंबर होना चाहिए यहां लिखा हुआ है 25 तो 25 इसमें यहां देखते हैं कौन सा डिजिट है आप बताइए जी बिल्कुल 25 जो है यह सेकंड नंबर पर जो है वो है इसको इस तरह से गोला करना है जैसे मैंने किया है 25 यह है नेक्स्ट जो नेम है वो देखते हैं 38 अब इसका 38 नेम है और नंबर इसमें देखते हैं कौन सा है 38 पहला अगर हम देखें तो यह 37 है फिर 38 है फिर 83 है बिल्कुल exactly सेकंड नंबर वाला जो है वो 38 है चलिए इसको सर्किल कर देते हैं यह सर्किल करना होता है सर्किल मतलब गोल प्रित जो है वो हम बना देते हैं तार्डिस में देखते हैं 49 यहां लिखा हुआ है 49 वया की 19 प्रशास वह हम 49 बोलते हैं सब्से पहले हम देखे तो यहां यह दिया हुआ है 94 यहां दिया हुआ 68 और यह रहा फिलकुल 49 हम यह इसको हम सरक्ल कर देंगे यह इस तरह से नेक्ष्ट हम देखते हैं 79 देखते हैं आगे क्या लिखा हुआ है 89 फिर लिखा हुआ 56 और फिर आगे बिलकुल यही है 79 चलिए इसको छाकिल कर देते हैं यहें 79 फिर फिर 12 1220 से कौन सा है एक तो 22 है क एतीन है और 12 है त्युनों मेंसे कौन सा होगा बताईए बिलकुल यह होगा देखते हैं बिलकुल सही है सही जवाब आपका ये 12 है 52 इसमें देखिए कौन सा 52 है 52 25 여기 two three digits इसमें दियो हुए हैं बिल्कूल इग्जेक्टली देखते हैं यह है 52 नेक्स्ट हम देखते हैं 68 आपको भरना है 68 देखें थ्री डिजिट्स इसमें से देखिए क्या है अब आप बताईए इसमें क्या लिखा हुआ है और कौन सा ढूनना है यह जो दोनों है यह है 74 और इसके बाद वाला जो दिया हुआ है वो दिया हुआ है 83 नेक्स्ट देखिए कौन सा है बिल्कूल 84 इसमें 63 फिर इसके बाद है 48 लास्ट है इसमें क्या लिखा हुआ पढ़िए 21 21 देखिए यहां कन्फूज होने वाली बात है यहां 20 भी लिखा हुआ है और यहां 1 भी लिखा हुआ 20 यह और 1 है लेकिन इसमें यह 201 है 21 नहीं है और यहां टीचर से साइन करवा लेना बिल्कुल तो इसमें हमने रिडिंग यानिकी पढ़ना जो है वो हमारा यहां पर एक्शन हुआ है एक्टिविटी हुई है पढ़ने की वर्क्षीट नंबर एट में नेक्स्ट हम देखते हैं चलिए नेक्स्ट वर्क्षीट नंबर न मेच करवाना यहां पर मिलान करवाना है सह संबंध आपको बताना है तो सबसे पहला इसमें है कार देखिए इसमें कार कौन सी है इस तरफ अगर आप देखेंगे इस तरफ जो है यह है तो इस तरफ वाले में भी हो सकता है और इस तरफ वाले में भी हो सकता है आपको इन ए रही आपको मिल सकते हैं यह रहाकार यह रही है इस तरह से मेंच करवा देना है मोटरबाइक क्या है क्या लिखा हुआ है और कहां पर है यह आपको देखना बिल्कूल यह रही मोटर बाइक बिल्कुल सही है थब देखिए क्या है स्पेलिंग पड़ी ए पढ़ने की कोशिच कर ये वर्ड को एरोपलेन या एयर प्लेन एय अपलेन उसमें देखिए एयरफलेन कोन से यह है नहीं यह helicopter है आप सोचोगे ये अर्पलेन है ये helicopter इसको बोलते है अर्पलेन का है ये रही बिलकुल ये रही तो आपको करवादेना, ship, S-H-I-P, ship, ship, यानि पानिका जहाज, पानिका जहाज देखो का है, बिलकुल यह रहा, पानिका जहाज, और यह रही cycle, cycle, फिर helicopter है, तो helicopter देखते हैं, कौन सा है, यह रहा है, helicopter, फिर क्या है, train, train देखो का है, ये रही train बिल्कुल ये रही train फिर क्या है फिर है बस बस देखो का है ये रही बस तो हो गया ये अब next इसमें क्या करना है circle the old one old का मतलब होता अलग जो बाकियों से जो अलग हो अब यहां देखो ये तीन है car, train और cycle बताना क्या है इनमें इनमें हम बताना है हमें कि on road कौन सी चलती है on road कौन सी चलती है ये हमें बताना है on road कौन सी चलती है ये चलती है on road कौन सी चलती है ये चलती है तो इनसे अलग कौन सी हो गई on road कौन सी चलती है ये चलती है तो हमें क्या बताना है और बताना यानि कि अलग बताना ये पट्रियों पर चलती है रोड पर नहीं चलती ना इसको हम सर्क्ल कर देंगे समझ गए यानि कि आपको यहां जो लिखा हुआ है इसको देखना है और इससे मिलते जुलते जो है पहले तो उनको देखना है फिर इन में से अलग कौन सा है ज यह ओड़ वर्ड इसको हम बोलेंगे ओड़ वर्ड ओड़ मतलब अलग वाला शब्द तो यह अलग है जो दोनों से मेच नहीं करता वो ओड फिर इसमें है वॉटर देखिए वॉटर का मतलब क्या होता है पानी यहने की पानी में चलने वाले तो दो होंगे इसमें दिये और यह यहां पर क्या है शिप है तो इसमें अलग क्या हो गया देखो बस पानी में चलती है या नहीं चलती तो इसको हम अलग शब्द बनाएंगे अलग बता देंगे इसको बाकी दोनों से तो यह ओड वन हो जाएगा यानिकी ओड है इस तरह से यह वर्क्षीट नमबर ने पढ़ा तो डेट यहां पर लिख देंगे जिस दिन यह वर्क्षीट आप करते हो और सिगनेचर यहां टीचर का करवा लेना नेक्स्ट वर्क्षीट की तरह बढ़ते हैं वर्क्षीट नमबर टेंट यह रही आपकी स्क्रीन पर तो इसमें सबसे पहले तो हमें यह और अप्रोप्रियेट नंस और राइट देम इनदेर करेक्ट बोक्स इज तो यह भॉक्स दिया हुआ इसमें प्रोप्रियेट नूंज जो है वह आपको डोना है नीचे यहां पर बोक्स दिये हुए हैं आपकी वर्कषीट में उसमें सबसे पहला जो बोक्स है उसमें स्कूल जो है वो विपल होता है लोग होता है गया नहीं त्री लोग होता है गया नहीं सन लोग होता है यह सूरज होता है लोग नहीं होता व्यक्ति नहीं होता शिस्टर हाँ यह व्यक्ति होता है यह लोगों में होता है तो हम यहां पर देखेंगे सबसे पहले तो हमने पहच चान कर लिए उसके बाद देखते हैं लोग लोग नहीं होता में होता है बिल्कुल आदमी होता में का मतलब तो यह लोगों में काउंट होगा फिर कौन सा हाउस यह तो नहीं होता हेट भी नहीं होता है एंड का मतलब चीटी होता है डोक्टर यह लोग होता है बिल्कुल यह होता है तो हमने यह चीज नोट कर ली कि तीन हमें मिल गए सिस्टर में और डोक्टर आगे देखते हैं फ्रोग मेंडक होता है यह लोग होता है या नहीं फ आपका दिया हुआ है और यहां पर आगए 3 words हमने देखिया थे यहां पर पहला यह था sister दूसरा यह था यह sister आ गया दूसरा man था और तिसरा doctor था हमने people में इन यहां पर रख दिया नेक्स्ट हम देखते हैं बोक्स जो है वो है एनिमल्स का नाम जो है वो यहां पर आ जाना चाहिए जानवरों के पहचाना आपको इन में से करनी है यह स्कूल है जानवर है क्या ट्री आ पहचानना ट्री सन इस्टर डोग डोग होता है क्या जानवर बिल्कुल सही है यह डोग जानवर होता है तो हम इसकोल यहां पर लिख देंगे डोग फिर क्या है तो यह एक हमें मिल गया दूसरा इसमें मैं जानवर नहीं होता हाउस जानवर नहीं होता है एंट चींटी एंट का मतलब क्या होता है चींटी यह जानवर होता है बिल्कुल तो हमें दूसरा भी मिल गय वैसे ही जू जो है यह जानवरों का इस्थान है इसको बोलते हैं चिडिया घर क्या बोलते हैं चिडिया घर यह शर्ट यह वस्तू होती है बोटल यह वस्तू होती है टेमपल इस्थान होता है जानवर नहीं होता नहीं है एनिमल्स कि नाम हमें है वो मिल गए देखते हैं कौ लिखने फिर से देखते हैं school ये इस्थान होता है तो इस्थान यहाँ पर आ जाएगा three, son, sister, dog, man, house ये इस्थान होता है दो मिल गए हमें एक तो school मिल गया और एक house मिल गया फिर hate, aunt, doctor, frog, family ये भी इस्थान है ये मिल गया, Jew ये भी इस्थान है, shirt, bottle, temple ये भी इस्थान है यानि कि four words जो है वो हमें मिल गए देखते हैं कौन-कौन से words five मिल गए, school, house, family, and Jew और temple ये इस्थान के नाम है next हम देखते हैं, next क्या मिलता हमें, things, things डूंड नहीं है और things जो है वो इस box में अपने को लिखना है, things देखो, फूल इस्थान हो गया, tree ये थिंग होता है, बिलकुल ये थिंग हो गया, sun, suria, ये भी हम थिंग में ही count करेंगे sister ये वेक्ति है, log हो गया, dog ये जानवर है, man वेक्ति है, तो log में आएगा house ये इस्थान है, तो है इस्थान में आएगा, hate ये वस्तु है, ये थिंग है, तो हम यहाँ लिख देंगे hate को, and ये जानवर है, doctor इनसान है, वेक्ति है, log है, progmender की जानवर है, family इस्थान है, jew, चिरियागर ये इस्थान है, shirt ये वस्तु है, तो हमें एक और word मिल गया shirt, bottle वस्तु है, और temple इस्थान है, तो देखते हैं, कौन-कौन से words आते है, tree, sun, hate, shirt और bottle, ये हमें यहाँ पर मिल गए, ये things इसमें हो जाती है, ये यहाँ पर सारे small letter में होने चाहिए, ये capital letter printing mistake है, ठीक है, आप small letter में लिखना इनको, देखो, कहीं कहीं पर ये s आ जाता है, य ये अपने आप automatic हो जाता है, कई बार ध्यान नहीं देते हैं, तो आप यहाँ small letter में लिखना ठीक है, तो functional grammar हमने यहाँ पर पड़ी, grammar में हमने कौन सा topic पड़ा, noun पड़ा, ये पूरी noun की परिवाशा है एक तरह से, ये noun जो होता है, वो people का, animals का, places का, और things का नाम होता है, यानि कि व्यक्ति, वस्तु, इस्थान और जानवर, योगया व्यक्ति, योगया जानवर, योगया इस्थान और योगया वस्तु, इनके नाम को संग्या कहते हैं, जितने भी words इन से संबंदित हो, वो सारे के सारे क्या होंगे, सारे के सारे nouns होंगे, तो date यहाँ पर लिख देंगे जिस दिन यह वर्क्षीट हम करते हैं और यहां पर कर देंगे signature नेक्स्ट वर्क्षीट की तरफ हम बढ़ते हैं इसमें हमने functional grammar जो है वो हमने पढ़ी grammar व्याकरण को बोलते हैं और यू सेज ग्रिटिंग्स ग्रिटिंग्स यानि कि अभिवादन जो हमने वर्क्षीट नंबर सेकन में शायद पड़ी थी वो है अभिवादन गुड़ मॉर्निंग गुड़ आफ्टनून गुडबाई गुड़ नाइट यह सब चीजह हम पढ़ चुके हैं और एक तो इसमें ग्रिटिंग वाला है एंड पलाइट इसको पॉलाइट नहीं पढ़ेंगे पलाइट फॉर्म्स ओफ एक्स्प्रेशन्स यानि कि अभिविक्ति जो होती है उसकी विनम्र उसका विनम्र रूप जो है वो यहां पर हम पढ़ेंगे विनम्रता से कैसे बात करते हैं लिसें टीचर को सुनना है टीचर जब पढ़ेंगे ये तो सुनना है जैसे मैं अभी पढ़ा रहा हूं तो मैं आपका टीचर हूँ मुझे सुनना है आपको यहां क्या लिखा हुआ है यहां लिखा हुआ है आपको इसी भी रिदम दे सकते हैं इस पोईम को पढ़ने के लिए लेकिन आप लोग जो है वो अपनी राग और अपनी ले से इसको गा सकते हैं तो इस तरह से आपको यह कवीता पढ़नी है सबसे पहले दो लाइन है उसमें लिखावा फिर से में रिपीट कर देता हूं good morning to you good morning to you with a smile on my face I ask this to you hello my friend how are you how are you कैसे हो तुम सबसे पहले तो क्या बोला तुमको गुड मोर्निंग तुमको इसमें बोला कि आपको गुड मोर्निंग आपको good morning with a smile with a smile smile के साथ ओटों पे with मतलब के साथ smile मतलब smile ओटों पे लाते हैं न मुस्कुराते हैं बिलको लियूँ है इसते हाहा इस तरह से हसना नहीं है बिल्कुल होट मिले हुए या दान दिखा सकते हैं थोड़े से और ये एक बहुत ही प्यारी सी शकल जो है वो इसमाइल से बन जाती है On my face मेरे चहरे पर प्यारी सी मुस्कान के साथ I ask this to you मैं तुमसे ये पूछता हूँ या मैं तुमसे ये पूछती हूँ Hello my friend, Namaste मेरे दोस्त, How are you? तुम कैसे हो? जब हम पूछते हैं कि How are you? तो इसका मतलब होता है कि तुम कैसे हो, फिर वो बोलता है, क्या बोलता है, यह हम आगे पढ़ेंगे, जब हम किसी से पूछते हैं, तुम कैसे हो, तो उसका जवाब क्या होता है, यह हम आगे नीचे, पढ़ेंगे, तुम कैसे पढ़ेंगे, यहाँ पैसे काई पुरा लाइक भीडायां अगे नारों। पैसे इंगे होता है बोलेंगे पैसे एंड शे सलेक्टर प्य कोर इस पैसे को पढ़ना है इसको इन लाइन्स को पढ़ना है and select और select करना है याने की चुनना है क्या चुनना है the correct replies, the correct replies जो है वो जैसे मैंने भी बताया था how are you reply क्या आएगा correct replies क्या आता है वो अपने को इस में से चुनना है from the box to fill in the blanks यह जो box दिया हुआ है यह नीचे देव को यह रहा I am fine यहां लिकावा है my name is Rohan लिकावा है my name is Khetis लिकावा और good morning लिकावा है तो यह जो boxes दियो हुए इन boxes में से आपको यह जो lines यहां पर खाली छोड़ी हुई है यह dialogue है एक यहां Rohan ने बोला यहां Khetis ने बोला यह आगे हम समझेंगे पहले हम पढ़ लेते हैं इस passage को it is the first day it is it is the first day यह पहला दिन है of school school का for Rohan, Rohan के लिए for मतलब के लिए Rohan मतलब, Rohan किसी लड़के का नाम है मान लेते हैं कि यह Rohan है यहां पर यह यहां पर Rohan है, इसको लिख देते हैं R और यह Khetis है तो इसका लिख देते हैं K तो यह Rohan हो गया, यह Rohan हो गया और यह Khetis हो गया इतर तो रोहन के लिए यह school का पहला दिन है, Rohan meets Khetis Rohan Khetis से meets मिलता है, जैसे यहां मिल रहा देगो Rohan meets Khetis, इसको आप five times बोलेंगे न, तो यह अपने आपी यह चीजें जो है वो दिमाग में आ जाएंगी, Rohan meets Khetis And, और, जब हम sentence दूसरा लिखते हैं तब बीच में end लगाते हैं And, एक काम होगे न, Rohan meets Khetis, Rohan Khetis से मिलता है अब दूसरा काम बोलेंगे तो हम end लगा देंगे And, और, और, they talk to each other, वह एक दूसरे से बात करते हैं Talk to, एक साथ आता है, यह talk के बाद में to लगाना necessary है लगाते ही लगाते हैं, they talk to each other, each other का मतलब होता है एक दूसरे से, अपस में, एक दूसरे से वह बात करते हैं Complete the following dialogue, इस dialogue को complete करो, नीचे लिखे होगे, जो यह है Dialogue नीचे लिखावा, उसको complete करो, between Rohan and Khetis Dialogue जह है, वो किन के बीच में है, Rohan और Khetis के बीच में With the help of your teacher, अपने teacher की साहिता के साथ मैं यहाँ आपका teacher हूँ, तो मैं आपकी यहाँ साहिता करूँगा, आपकी help करूँगा, बिल्कुल अध्यान से सुनिए, ध्यान से देखिए Practice it with your friend, फिर सीखने के बाद आपको practice करनी है किस के साथ? With your friend, अपने friend के साथ With your friend, friend के साथ With your mother, मा के साथ With your father, अपने पापा के साथ With your brother, अपने भाई के साथ With your sister, अपने बहन के साथ घर पे आप कर सकते हो, यानि कि With जब हम लगा देते हैं, तो के साथ होता है इस With का मतलब तो रोहन इसमें क्या बोल रहा है देखो, रोहन बोल रहा है यहां रोहन लिखा हुआ है आगे यह बात यहां पर लिखी हुई है जो रोहन बोल रहा है रोहन क्या बोल रहा है, रोहन बोल रहा है Good morning प्यार से बोला, प्यार से बोलना है Good morning यह लगता है जिसे कोई गुसा कर रहा हो प्यार से बोलना है, रोहन क्या बोलेगा, गुट मॉर्निंग, तो खेतेस क्या बोलेगा, खेतेस भी वापस बोलेगा, अब ये खेतेस क्या बोलेगा, वो हमें इस बोक्स में से चूज करना है, तो देखो, बोक्स में पहला ये लिखा हुआ, I am fine, my name is रोहन, my name is खेतेस, ये यहां पर सुबह हो गई, ये सुबह का वक्त है, सुबह के वक्त में मिल रहे हैं, देखो, ये रही है यहां पर, गुट मॉर्निंग वाली पिक आ गई, तो ये यहां पर बोला, खेतेस ने, गुट मॉर्निंग, वापस क्या बोला, गुट मॉर्निंग, अगर ये बोलता है how are you okay this क्या जवाब देगा यानि आप अगर किसी अपने दोस्त से पूछते हैं how are you या आप से आपका दोस्त पूछता है how are you तो आप क्या जवाब दोगे आप जवाब दोगे I am fine ये रहा देगो I am fine I am fine क्या बोलोगे I am fine ये रहा तो I am fine हम यहां पर ये box में से लिख देगे यहां पर ये first box में लिखा हूँ I am fine तो हमने यहां पर लिख दिया I ये रहा एम और ये रहा fine I am fine वापस आगे क्या पूछेगा वो भी वापस अब मतलब सिष्टा चार तो यही कहता है आपसे कोई हाल चाल पूछे तो आप भी वापस उसके हाल चाल पूछेगे How are you? आप केसे हैं? मैं तो ठीक हूँ I am fine मैं ठीक हूँ How are you? आप केसे हैं? तो पर रोहन बोलेगा वापस रोहन क्या बोलेगा I am also fine मैं भी अच्छा हू What's your name? आपका नाम क्या है? मान लिजे पहली बार मिल रहे हैं स्कूल में तो नाम नहीं पता तो नाम पूछ लेते हैं What's your name? अब देखो खेतेस से पूछा ना What's your name? तो यह रहा देखो यह वाली लाइन जो है यह ना क्योंकि रोहन पूछ रहा है तो आप अगर लिख My name is Khetes आप अपना नाम जोड के बोल सकते हों मान लो आपका नाम रहूल है तो आप बोलेंगे My name is Rahul अगर आपका नाम अनीता है तो आप क्या बोलेंगे My name is Anita यह निकि जो बोलेगा वो अपना नाम बोलेगा यहां पर तो यहां पर इसने क्या लिखा My name is Khetes my name is Khetis और ये भी अपने को ध्यान रखना है कि नाम का पहला अक्षर जो होता है, वो बड़ा होता है sentence का पहला अक्षर जो होता है वो भी बड़ा होता है, पहले शब्द का पहला word जो है, पहला word जो है उसका first letter जो है, वो capital होगा आप ये ने बताया my name is खहतेश what is your name अब ये वापस पूछेगा what is your name में नाम तो भाई खहतेश है आपका नाम क्या है रोहन क्या बोलेगा my name is रोहन obviously यह बोलेगा ना यह बोल सकता आई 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 एम रोहन तो लिए क्यों कि नाम पूछ रहा है और फिर से देख लेते हैं रहन ने कहतेस्स को बोला Good morning कहतेस्स ने वापस बोला Good morning रहन ने पूछा How are you कहतेस्स ने पूछा I am fine How are you रहन ने कहा I am also fine What is your name इस ने कह माई नेम स्केतेस Yes What's your name रहनने वापस कहा कहतेस्स से क्या कहा my name is Rohan तरह से यह डायलोग कम्पीर हो जाता है यहां आप डेट डालेंगे और यहां सिगनेचर करवा लेंगे अपने टीचर से बढ़ते हैं नेक्स्ट बढ़ते हैं नेक्स्ट वरक्षीट की तरफ नेक्स्ट वरक्षीट है नमबर 12 वाव क्या पिक यहां पर देखो किती सुन्दर what a beautiful picture you can see on your screen पर आँप देख सकते हैं कितनी सुन्दर पिक्चर है कौन है यह बताइए यह पिक जो है वो पिक में कौन है पिक में है yes it's a peacock क्या है peacock तो आपको क्या करना देखो इसमें vocabulary identify different parts of the body इसकी जो different parts है बोड़ी के शरीर के विबिन अंग जो है उनका आप आपको क्या करना है पहचान करनी identify करनी है यह हम यहां पर सीखेंगे कि इतने body parts जो हो मोड के कौन-कौन से होते हैं और कहां होते हैं उनको क्या बोलते है यह writing का है क्योंकि आपको लिखना है यहां पर body parts तो यह writing के लिए है वर्क्षित No.12 class 4th एन 5th दोनों की सेम है 5th की भ पढ़ना है, परिक्षा में इस तरह से आ सकता है, आपको लिखवाया जा सकता है, मौर का पिक दे करके कि कहां क्या है, या बताओ, या निशान लगाओ, इस तरह से आपको बिल्कुल अवेरो करके यह सीखना है, तो हम देखते हैं, यहाँ, सबसे पहले, यह पिक है, वाव, सबसे पहले क्या करना है color this picture of a peacock पहले तो यह करना है कि भी color करना है इस पिको का एंड लेबल इट using the words given below और लेबल लगाना है आपको कि यह जो नीचे दियो हुए है यहां यह दियो हुए है देखो यह जो words दियो है वो आपको लगाने है कि सिर कहा है आँख कहा है वेक कहा है crown कहा है ना मैं एक करके आपको Hindi meaning भी बताऊंगा कौन साब body part कहा होता है यह भी मैं बताऊंगा सबसे पहले आपको चूच करना है आपको इसमें color करना है मैंने यह कर दिया देखो मैंने यह color कर दिया है आपको भी यह color करना है वापस अटा देता हूँ देखो मैं इसके color करके इसको वापस शिपकाता हूँ मैंने पहले ही लगा दिया था यह मैंने color कर दिया यह रहा यह मैंने color किया इतना सुनता है आपक यह रहा हेड से उपर यह रहा हेड देखो यह मेच करवा दिया साम लगया है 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 हेड का मतलब क्या होता है हेड का मतलब होता है सिर सर नहीं सर तो आपको जो पढ़ाते हैं वो होते हैं सिर बोलते हैं इसको सिर सिर क्या है यह रहा और दूसरा इसमें क्राउन क्राउन बोलते है ताज को जो कलंगी होती है इसको ये सिर पे इसके DIY है ताज हैं देखो यहां बना हुआ है फिर से देखो यह रहा क्लॉज का क्वेश क्या होता है यह जो ट根ल्स क्या होता है यह लो רेल्वकी नेल्स ने खून होता है जो जो मेर्श ग्लॉज간 होता जो होते हैं कर ली पक्षियों के उल्लू के चिडिया के किसी के भी कभूतर के यह जो होते हैं यह क्लॉज कहलाते हैं नेक्स हम बढ़ते हैं नेक्स वर्ड जो है वो है लेक्स लेक्स तो आपको पता ही है टांगों को बोलते हैं तो लेक्स का है बताइए यह रहे बिल्कुल पूँच पूँच जोते हैं यह रही पूँच यह भी यहां पूँच बोलेंगे फिर हैं य कि चोंच का है दो यह लाम खिंचे गिए गोर सा देखना लाइन किचे अधिया भी यह बेक यह यह रही इसको चौश बोलते हैं ठीक है ऐब इक टाइमस बोलें गहें यह बेक बेक चौश बेक चौश तो यह लिर्ण हो जाएगा इस दिवे में नेक्स्ट हम बढ़ते हैं फैदर्स देखो यह रही फैदर्स कहां बन रहा देखो यह यह बन रहा फैदर्स को फैदर्स बोलते हैं यह फैदर्स है सारी के सारी ही यह देखो कलर फुली स्पिक में देखें अगर आप तो यह कलर है यहां पर देखो ग्रीन ब्लू और यलो लाइट डार्क ब्लू ठीक है स्काय ब्ल्यू यह सब यहां पर Green color जो है वह आप अपर इसमएं नेक्ट हम देखते हैं क्या है ऐसड़ यह रही देखो फिर से देखों यह कहां बन रही है यह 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 बन रही आई है यह यहां फैतर होते हैं पांक वो जो दिखते हैं जो उड़ने के काम में आते हैं विंग्स को यह यह रही यह यह बन गई से बोडी पार्ट के नाम जो हैं वह हमने यहां पर लिखे हैं टीचर से इंस्ट्रक्शन यहां पर दिये हुएं टीचर्ज यह वह हelf करेंगे स्टुडेंट्स की जो unfamiliar words हैं उनको समझने में familiar तो कुछ होते हैं जैसे eyes के बारे में जानते हैं बच्चे legs के ये worksheet की उसकी date लagा देनी है और यहां teacher के signature आपको ले लेने हैं बढ़ते हैं next worksheet की तरह वरकशीट नमबर थाटीन worksheet नमबर थाटीन में आपका स्वागत है यह रही आपकी screen पर worksheet नमबर थाटीन competency देखते हैं इसमें दख्षता क्या है, lessons to simple sentences और identifies keyword अपने सुनना है, simple sentences को यानिकि normal सामानिय, sentence, सामानिय वाग्य जो साधरान वाग्य होते हैं, उनको सुनना है and identifies keywords और जो मुख्य शब्द होते हैं keywords होते हैं, उनको identifies करना है मतलब पहचान करनी है आगे लिखा वाली संट्रियो टीचर, अपने टीचर को सुनिये read the below sentences and draw pictures नीचे को sentences लिखे होएं, उन sentences को आपको पढ़ना है और फिर क्या करना है, picture का निर्मान करना है देखते हैं क्या होता है, यह रही आपके सामने sentences की lists ना, table यहां पर बनी हुई है, सबसे पहला जो sentence है, उसको आपको पढ़ना है बिल्कुल पढ़िये देखी क्या लिखा हो है, फर्स्ट, फर्स्ट sentence यह देखो यह रहा है यह पढ़ना है, यह पढ़िये, लाइन खिंची मैंने है, यह लाइन खिंची देखो यह गोला बना दिया मैंने इसको पढ़ो, बिल्कुल यहां लिखा हुआ है, the cat is on the mat, the cat is on the mat, यह simple sentence है, देखो सबसे पहल दो चीजे है, एक तो है केट, एक है, mat, यहनि की केट है, और mat है, यहनि केट भी यह बिल्ली भी है और चटाई भी है, और चटाई के नीचे है कि उपर है, यह चीज हमें कौन बताता है, यह बताता है, on, on का मतलब जा होता है, उपर, तो बिल्ली कहां है, बिल्ली है चटाई पर, ठीक है, अगर य को गहाँ होता, तो बिल्ली का होती है on the wall यानि धिवार पर कोन का मतलब उता पर आगे आप कुछ भी लगा सकते हैं, यहाँ लगा हुआ मेट तो यह मेट पर वोल होता आप की जगh पर यहाँ गॉल होता तो गॉल पर अगर यहाँ टेबल होता ओन दा टेबल तो टेबल पर याईए के केड कहा है वह स्तिति हमें बता रहा है यह चीज ओन्द मेट ओके व्रट ट्थ तो पिक्चर बनाते हैं देखते हैं पिक्चर आप बनाना है आपको एक बिल्ली बनानी है फिर आपको एक चटाई भी बनानी है उसके उपर बिल्ली को बिठाना है देखते हैं यह यह मेरी बनाई हुई देखो यह नीचे चटाई है मेट है और मैंने बिल्ली को इसके उपर बिठा दिया बिल्ली का है ओन दा मेट बिल्ली का है ओन दा मे है मैं देखता हूं क्या देख रहा हूं तू बोल्स तू मतलब दो बोल्स मतलब गेंदे थ्री बोल्स होती तो कितनी होती तीन गेंदे फॉर बोल्स फाइव बोल्स सिक्स बोल्स सेवन बोल्स एट बोल्स अंड्रेट बोल्स टू हंड्रेट बोल्स वन थाउजन बोल्स लेक ये तू बोल्स और वन एंड ये रही वूल्स ये मैंने पिक बना दी नेक्स्ट सेंटेंस कि तरह बढ़ते नेक्स्ट सेंटेंस को पड़ी क्या लिखा हुआ है यहां लिखा हुआ है सब से पहले इस इस ए बिग बास्केट बिलकुल सही पूरा क्या हुआ देस इस इस बिग बास्केट इस इस बिग बास्केट ठीक है तो बिग बास्केट बनाई है आप मैंने इस तरह की बास्केट जानते हो बास्केट होती है टोकरी टोकरी होती है अगर मैं आपने देखी होगी बास्के हो यह रही बिग बास्किट ठीक है next sentences में देखते हैं that is a big green tree that this नजदीक होती है कोचिज यह बास्किट नजदीक है दे कोई sentence के तो यह दिस है that मतलब थोड़ी दूर होगी वह है that is a big बड़ा बिग मतलब बड़ा ग्रीन मतलब हरा प्री मतलब पेड यहने की बड़ा हरा पेड तैट इस वह वह है वह है a big green tree एक बहुती बड़ा पेड मैं बना देता हूं पेड बिग ग्रीन ट्री आप अपनी वर्क बुक में बनाई ये वर्क शिट पर बनाई ये वर्क शिट नंबर 13 पर बनाना है और किसी पर मत बना देना ठीक है ये रही वाव वाव वोड़ा लवली ट्री इधीस आउ जब हम वंडर शो करते हैं इस्क्लेमेशन शो करते हैं मतलब हमें जब कोई चीज देखने के बाद आनन्द आता हो आश आइम सेड आइम सेड जब रोते हैं अदास हो करके बेट जाते हैं तब हम बोलते हैं आइम सेड मैं क्या हूँ मैं सेड हूँ तो देखते हैं सेड किस तरह से हूँ ये मू लटक किये देखो ये मू लटक गया आँखी उपर चड़ गया आइम सेड यह होगा आइम सेड मैं अधास हूँ, हैपी होते हैं तब मजा आता हा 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 हा, I'm happy, ठीक है, तो next बढ़ते हैं, these are four cups, these are, ये, these, जब एक हो तब तो this, तूर जब एक हो तब देट, नजदीक एक हो तब देट, तूर एक हो तब देट, और these cup बोलेंगे, these बोलेंगे जब एक से ज्यादा हो, और नज जीज, जैसे यहां देखो, four है, एक cup तो नहीं है न, one cup नहीं है न, four cups, one cup, लेकिन one से ज्यादा होते हैं, यहां क्या हो जाएगा, cups, एक cup, one cup, एका मतलब भी एक के अर्थ में हम लेते हैं, one cup, two cups, three cups, four cups, यहां कितने four cups, ठीक है, cups, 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 these are four cups, तो देखते हैं, picture बनाते हैं यह picture आपके यहां बनी हुई है, यह रहे देखो, गिन लो, one, two, three, and four, these are, क्योंकि यह नजदीक है देखो, इसके नजदीक है न, तो यह दीज हो गया, यहां होता न, यहां कप यहां होते हैं, तो दोज हो जाते हैं, ठीक है, दूर होते हैं, तो दोज नजदीक होते हैं, तो दीज, एक होता है, तो हम इस लगाते हैं, इस और ज्यादा होते हैं, तो आर लगाते हैं, एक होता है, तो इस लगाते हैं, और और ज्यादा होते हैं, एक से ज्यादा होते हैं, तो आर लगाते हैं, और यहां भी ऐस लगाते हैं, दो चीजे हो जाती हैं, आर लग जाता यहां बीट नहीं रहता यहां देज और दोज प्रट ठीक टो इट इस एक मिनानी है यह लड़की है और को इस तरह का केक बना सकते हो तो बना लो कुछ भी तो नहीं एदेगो इस तरह आई लव केक, लव टू इट केक, बढ़ते हैं नेक्स्ट वर्क सीट की तरह 14 जो कि मेरे इसाब से लास्ट वर्क सीट होगी, क्योंकि हमने बात करी थी 8 से लेकर के 14 तक की वर्क सीट जो है, वो हम इस वीडियो में पढ़ेंगे और उसके बाद होगा फॉर्मेटिव टेस्ट सेकंड बढ़ते हैं नेक्स्ट टीचर के लिए इंस्ट्रक्शन से टीचर लोग पढ़ें इसको और बताएं देखें क्या क्या करना है टीचर्स को अभी सेंटेंस को पढ़ेंगे दो बार एंड यू चिल्टन सम टाइम टू ड्रो बिफोर मूविंग टू दू सेंटेंस द यह कैट यह की वर्ट सही आपर फोस किया हुआ है वही की वर्ट्स होते है ठीक है ने बढ़ते हैं नेक्स्ट वर्टफ की तरफ यह रही 14 टृटकी टृट्स की नंबर होतीनिट ओक्रें डेक देखते हैं लुकbee हिए दर फॉलोविंग पिट्थ सब से पहले शबसे पहले इसमें सेंन सब पहले यह यह हूं गो का मतलब, Yes, Car चलाना, Play का मतलब, तो क्या हो जाता? यू फ्लाई एक कार, मतलब तुम कार को उड़ाते हो, ठीक है? कार को उड़ाते थोड़ी हैं कि हम फ्लाई लिख दे, जो वर्ड जी सेंटेंस के लिए है, जिस्पिक के लिए है, वही वर्ड हम यहां पर फ्लेंक में भरेंगे, और थेंटिक सिचुएशन Eugene He is kicking the football, and two boys are playing football, two boys plays, two boys plays नहीं होता, two boys play football, तो हमने, यहां पर two boys ना लेकर की, इस ने यहां पर लिखा we, यानुकी हम, और यहां लिखना अपने को खेलते हैं, अगर हम आपने लिख दिया fly we fly football तो जाएगा हम football को उडाते हैं अगर आपने लिख दिया यहाँ पर यह वाला यह drink तो हम football को पीते हैं अगर आपने यहाँ लिख दिया right football तो जाएगा हम football को लिखते हैं क्या होगा हम football खेलते हैं यानि कि play होगा तो ये sentence क्या बन जाएगा ये बन जाएगा we play football थर्ड sentence की तरफ बढ़ते हैं थर्ड पिक में देखो कुछ birds है birds are flying ये sun और ये clouds वाव ये sky ये sky है ये birds है crow भी हो सकते हैं, pigeons हो सकते हैं birds में ये sun है उदे होता हुआ या ये उदे होता हुआ ही है ये उदे होता हुआ है ये यहाँ पर हम लिख देंगे sun राइटिंग आपकी नहीं है sun तो birds birds fly करते हैं कि तेरते हैं? fly करते हैं, उड़ते हैं birds fly in the sky next dot पिक की तरह बढ़ते हैं what do you see in the picture what do you see in the picture क्या दिख रहा है बता है ये क्या देखते हो फिसे हैं ये water है water है तो ये समूदर में होगा ये तो समूदर को आपने पहले देखा था इसको sea बोलते है sea में क्या होता है sea में होता है water तो water भी आपको दिख रहा है water में क्या होता है water में होती है fishes fishes यहाँ पर लिखा हुआ है fishes water में उड़ती है fishes वहाँ पने में drive करती है fishes swim करती है तेरती है तो इसमें क्या हो जाएगा yes of course swim fishes swim in the water next हम देखते हैं बच्चा है child है boy भी कह सकते हो child भी कह सकते हो इंच आए अड़ी चाइल्ड भी कह सकते हो बेबी भी कह सकते हो यह क्या है देखो वोट यू सी इन देखो यह है ग्लास ग्लास में है मिलक और हाथ में यह पकड़े होगे आथ को बोलते हैं hand the boy is holding the glass of milk in his head in his hand तो ये तो होगी साई ये सारी बाते इतनी सारी बाते बोल दी पांपर मैंने और ये कुछ यहां पर दूद्ध जो है वोटल में पड़ा हुआ है नीचे ठीक है तो यहां ये कौन है आप हो आप अपने लिए क्या लगा होगे आई आप बोलोगे आई अब दूद्ध को उड़ाते थोड़ी है दूद्ध को पीते हैं तो इसमें क्या आ जाएगा बिलकुल से ही इसमें आ जाएगा ड्रिंक आई ड्रिंक मिल्क नेक्स्ट पिक देखते हैं वोट यू सी इन दिस पिक्च देखो इखो इट इस अ पैन इट इस अ कोपी नोट भूक औ कि यू केन हम हो फाइंड हुआ यू फाइंड आउट को इससी और हुए उट ही को करने दूसको इgenट इस मेंुए घरी आपने को focus इन चीजों पर नहीं करना है मैं देख लिया चलो मान लिया कि इतने सारे words हम बना सकते हैं we are intelligent students लेकिन आपको खुद को मानना है आई तो आई ये लड़की हो गई या लड़का हो गया जो भी है आप अपने आपको इसको मान लो और यहां main focus किस पर करना है a letter a letter से स मंदित होता है लिखना यानि कि राइट इसमें आ जाएगा राइट एक बार फिर से चलते हैं आपको सबसे पहले यहां पर यह action words है जितने भी सबसे पहले आप लोगों को यह object को देखना और इससे related words जो हो यहां पर भरना है car को drive किया जाता है इसलिए यहां पर drive लिग द लेटर को लिखा जाता है इसलिए right हमने okay thank you next अब आपके आने वाली है परिक्षा यानि कि assessment आने वाला है formative assessment second चलो चलते हैं आपकी screen पर यह है formative assessment second और class कौन सी है class है fourth and fifth formative assessment second आप देख सकते हैं सबसे पहला जो है question इसमें लिखा हुआ है 79 इस आपको पैचानना है और टिक मार्क करना 79 कौन सा है देखते हैं यह रहा 79 देख को टिक मार्क आ गया अपने आप next इसमें what runs on the road बताई रोड़ पर क्योंसी चीज़ दोड़ती है रोड़ पर क्योंसी चीज़ चलती है रन का मतलब चलना भी होता है बताई यह बताई यह फैन जो है फैन इस रॉनिंग पंका चल रहा है यह निज़ ओन स्विच ओन कि बताई यह रोड़ पर देखते हैं बस बस चलती है एरप्लेन चलता है और多र इसगय पर Monitor पैंसेल क्या है eli पहर टीग है यह अनिमल है अगर जानवरो तो क्या होगा बचों को बचोन को आधत होती है मूँ में लेने की उनकी जीब और लेगा जानवर तो नहीं नहीं है इस्थान नहीं है कोई जाता नहीं है पैंसिल के अंदर को जाता है नहीं स्वासटान वेयत निया क्योंकि पैंसिल खाती नहीं है पैंसिल प्रैजित नहीं सोकतो की तरह ठोस्ती निया क्रकुर ऑगे तो ये क्या होगी पैंसिल कुछु कुछ नहीं करते हैं वो जोisphere थो यानि कि यह भी पैंसिल क्या होगी देखते हैं चलो स्क्रीन पर टिक मार्क लगाओ स्क्रीन वालों टिक लगा लो यह लगा दिया यानि कि यह है धिंक फॉर्थ इसमें देखते हैं वोटीज रिस्पोंस टू हाव आर यू रिस्पोंस का मतलब होता है उत्तर आप की सतरह का देता हैं снова you अभी पडात हमने अवार यू क्या बोलते हैं अप इंब अटर के अंट dl बोलिए है, how are you, विल्कुल सही, आपको बोलना चाहिए, I'm fine, okay, I'm fine, अगर आप क्लास में बेटे हो, देख रहे हो, तो आप सारे के सारे एक साथ बोलोगे, we are fine, we are fine, okay, कलते हैं, next, second, question number fifth की तरफ, fifth miss में लिखा हुआ, labeled the cat, with given words, label लगाना, label का मतलब होता है, कि आपको वो ज यह है, कहा है, आईज, गाल का सानिसान बना करके जैसे, I just गिलती है ना मैं हु जब में वह जब बोल्ते है Ezंक कुण्य थच्छ शुर्ट ईस्व देखते हैं नोज बिल्ली की नंक है एक डिल्लीिक यह कान है गलत हो गया आले गया चलो यह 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 है यह कि इलिए है यह चैले यह है यहां पर है यह वाला जो यह किस के लिए कि पोर्थ वाला पहले यह लँत vendor दे इस तरह से हो गया नोल स्नेक्स तरुक्ष क्या करना है एक में look at the picture picture की तरफ देखो and complete the sentences, sentences को complete करो, complete क्या करना है जो खाली जगर दिवी है न, blank में आपको कुछ लिखना है, देखो children, चित्र को देखो, ये वच्चे हैं ये children है, child का क्या होता children, child होता है, एक children होता है एक से ज्यादा, child होता है एक children होता है, ज्यादा फिर से सुनो, child होता है, एक, एक को child बोलते हैं, c-h-i-ld, और दो होते हैं, तो children बोलते हैं, ठीक है, ये r-e-n लगा देते हैं, तब ये child है और r-e-n लगा देते हैं, तो ये children बन जाता है, तो children क्या करते हैं देखो, play with toys यहां पर, play with toys यही तो होगा खेलते हैं, बच्चे इसको, toys को खाते थोड़ी हैं play with toys आई, आई के बाद देखो, यहां क्या लिखा हो, a book आई, book को क्या होता है, बुक को खाते हैं क्या, अगर खाते हैं तो I eat a book, मैं book को खाता हूँ I drink a book, मैं book को पीता हूँ I kick a book, कोई नहीं है हम सर से चुआते हैं, अगर पेर लग जाता है तो के कोन मालेगा, बुक को भई जो बुद्धु होगा, वो बुक को पेर लगाएगा पेर को जब भी पेर टाच हो जाए, सिर से लगानी चीए विद्या माता है, सरस्वति माता तो I book, इसमें read पढ़ते हैं इसमें आजाएगा, I read a book तो यह हो गया, 6th, 7th को देखते हैं, इसमें क्या है, draw draw मतलब चित्र बनाना है, किसका बनाना है, क्रिकेट बेट का चित्र बनाना है, बिल्कुल आप बनाई आप अपने तरब से किसी भी तरह से बेट तो देखा आपने बना सकते हैं, मैं इस तरह से बनाऊंगा, देखो, यह रहा बैट, मैंने इसको लिटा दिया, आप इसको उपर कर सकते हैं, उपर लाइन खींच करके, ठीक है, draw two mangoes तो दो आम बनाने हैं, मैं आम इस तरह से बनाऊंगा यह रहे, two mangoes आप अपनी हैसाब से किसी भी तरह से बना सकते हैं बस color का ध्यान रखना है, color इसमें yellow ही बरना है because they are these are, they are those are yellow mangoes ठीक है इस तरह से आपका यह formative assessment हो जाता है, complete और बिल्कुल हमने अच्छी तरह से यह जो जितने भी worksheets जो थी, वो हमने complete कर लिए formative assessment जो है, वो भी हमने complete कर लिया 6th, 7th, 8th की भी worksheets जो है, वो यहाँ videos में आपको मिल जाएगी बस आपको playlist पे जाना है, class आपको लिखा हुआ मिल जाएगा, उस जिस class की worksheet यहाँ पर lessons भी आपको मिलेंगे, जिस lesson को आपको पढ़ना है, जिस class के lesson को आपको पढ़ना है, वो class पे आप जाकर के click करिए, उस class की video जो है, वो आपको lessons की और workbooks की जो है, वो बहाँ पर मिल जाएगी थैंक्स पर वाचिंग वीडियो देखने के लिए लाइक कर दीजिए सब्सक्राइब कर दीजिए घर पे जतने भी बच्चे पढ़ने वाले हैं फोर्थ फेफ्ट में उनको दिखाईए और क्लास में भी आप इसकी एल्प ले सकते हैं बच्चों को ओडियो विज्वल एड की तरह आप काम में इसको ले सकते हैं तो सभी टीचरों का बहुत बहुत धन्यवाद इसको मैं करता हूँ बन लास्ट में मैं बोलता हूँ नमस्ते और बोलता हूँ जे हिन जे भारत